हाई गाईज वल्कम टू सर्योस कौना मेरा नाम है देवियश और गाईज आज मैं बात करने वाला हूँ अगर आपके घर के अंदर कोई भी बना जियो फाइपर या कोई भी बीसिकली वाइफाइ नेटर्क सेटप हो रखा है राउटर लगा हुआ है लेकिन उसके अंदर प् पूरा डेटेल में रिव्यू करने वाला हूँ तो चलिए गाईज शूरू करें तो गाईज यह बीसिकली एक मीनी यूपीयस आता है जो राउटर के साथ में लगता है यह ओ एक्टर का मीनी यूपीयस के नाम से जानाता है आमेजन और फ्लिपकाउट के ऊपर आपको अव आपको देखना पड़ेगा यह 12VDC मतलब BC लिए आपका जो राउटर है वो कितनी कैपसिटी का है नॉर्मली जो राउटर आते हैं हमारे इस तरह के जो जीओ के जैसे सेटर जीओ फाइबर का सेटर बॉक्स हो गया यह नॉर्मली जो टीपी लिंक के राउटर होते है या त टो ग सब्सक्राइबर कह परता हूँ तो इस में से यहा पर एक केबल जो आपके पूरे पूर सेटार बॉक्स के मलत आपका जो राउटर होता है उसके किंदर जाती है और यहा पर होती एक पावर कैबल जो कायों आपके 1000 आपकर के साथमें connect होती है यह adapter आपका वही रहेगा जो आपको basically router के साथ में मिला होता है same adapter रहेगा यह basically पहले पिन यहां की जगे पहले यहां लगी हुई थी right लेकिन जैसे मेरे पास में UPS है तो यह क्या हुआ यह जो यहां पर power cable जो direct connect होती थी वो उसकी जगे इस mini UPS के connect हो गई और mini UPS से एक cable निगल के simply router के अंदर connect हो गई अब इससे होगा क्या आप देख सकते है मेरी screen के सामने जब भी यहां पर मैं light on off करूंगा क्या कुछ भी करूंगा तो मेरी router के ओपर इससे कोई भी effect नहीं पड़ेगा मलब इसमें चार गंडे का जो है backup रहता है पूरा जिसे आपकी light आ जाती ही तो चार्ज होने लग जाता है और अगर light चल जाती तो कभी भी disconnect नहीं होगा तो सबसे बड़ी router जो है बड़े कमाल की चीज है अचा मुझे किसकी खास बाद यह लगी एको कंपनी काता है रेजोनेंट का लेकिन वो साइज में काफी बड़ा होता है यह साइज में बिल्कुल एकदम पावर प्लग है अगर यह इस ताइप का पावर प्लग है तो simply आप इसमें भी यहां पर पावर प्लग लग लगा के और यह इंसर्ट कर सकते हैं तो guys आप यह बहुत ही एक अच्छा काम का है अच्छा guys दूसरी चीज हो कोई भी Chinese product नहीं है पूरा made in India product है आप यहां पर द delivered किया था मैंने अभी यह big billion जो sale चल रही थी basically Amazon पे great Indian festival उसके अंदर मैंने यह purchase किया था और मुझे around 18-1900 रुपे का यह basically पढ़ा था तो guys बहुत ही अच्छा खासा यह mini UPS router है तो आप जो आपको इसकी link में आपको description के अंदर provide कर दूँगा तो वहाँ पे जाके आप purchase कर सकते हैं so guys hope you like this video please subscribe our channel thank you guys thank you very much